नमस्कार दोस्तो अभी अभी रिसेंटली ऑस्टेलियन गवर्मेंट ने अनाउस किया है कि जो मिनिमूम वेज होगा वो बढ़के 24 डॉलर 10 सेंस हो जाएगा जो पहले 23 डॉलर सम्थिंग था उससे पहले 22 डॉलर 25 सम्थिंग था तो दो साल में 2 डॉलर के आसपास बढ़ गय क्योंकि जब हम यहाँ पर आये थे तो जो चीजों के प्राइस से उससे डॉल्मूस डबल हो गया हमको 5 साल हो गया वस्टेलियम में तो 5 साल में हमने जो चीजे खरीदी थी वो दो डॉलर में थी वो चार डॉलर में मिलने लगी है तो उसी साब से देखने जाए तो पैसे इतने नहीं बढ़े और हाउस की किम्मत यहाँ पर जो रेंट के किम्मत है वो इतनी सारी बढ़ गए कि यहाँ पर नॉर्मल लोगों के लिए सब्सक्राइब करना मुस्किल है अगर एक बंदा अन्नेंग कर रहा है और दो तिन लोग खाने वाले जैसे हमारी कंट्री में क् एक बाई जो होता है वो जौब करता है उसकी फैमिली पूरी सब लोग उसी में से गुजरा कर सकते है बड़ यहाँ पर नहीं होता ऐसा वहाँ पर भी चलो अलग-अलग लेवल का होता है कि बाई किसी के जादा पैसे है तो जादा अच्छे से कर रह सकते है किसी किसी के पा अगर आपको जॉब नहीं मिल दिये वट वह ठब जब आप यहाँ के सीगे अगर वॉस्टेले के सीडीजण नहीं हो तो आपको कुई हअलप नहीं मिलगी और पहले वह बो बोलेंगी कि भला अउमको प्रूप दिखाओ कि आपको जॉब नहीं मिल पड़ेगी अगर तो फिर आपको और अब करेंगी तब तक और अब को यह थान में रखना पड़ेगा जैसे कि रेंड की किम्मत यहां पर पहले 300-400 डॉलर थी एवरेज सस्ते गर की में बात कर रहा हूं एक दो बेडरून के वह अभी 500-600 के आपास होने लगी है जो हम जो गर में रहते वह पहले 250 डॉलर था जब मैं यहां पर 2021 में रहने के लिए आया तो अभी उसकी नेक्स सम्टेंबर से या फिर अभी नेक्स मन से उसके हो जाएगी 320 डॉलर के आसपास तब सोच सकते हो कि 3 साल में कितना रिंट का एक्रिमेंट आया है तो उसकी वज़े से यह कि इस लोगों का रहना थोड़ा सा मुश्किल हो गया है क्योंकि रेंट के जादा प्राइस है उसके अलाव ग्रोशिष के प्राइस बढ़ गए उसके अलावा जो पेट्रोन का प्र पहले था $1 के आसपास $10, $1, $20, $30 उसके आसपास था जब हम 2019 में आप वस्चली में आये था अब वो गये $2 के आसपास कभी $190 कभी $195 कभी $2, $10 असा कुछ होता है बट जो $190 का डिफरंट आये उसके जब आप पूरा टैंक की फुल करोगे तब आपको बजा जलेगा कि मैंने इतने सारे पैसे एक्स्ट्रा पे कर दिये पेट्रोल के जो प्राइस है उसमें यहां पर rent crisis बहुत जादा है grocery के prices बहुत बढ़ने लगे बहुत सारे लोग जो अभी गवर्मेंट भी होती जो opposition गवर्मेंट होती है वो भी इनके अगेंस्ट है वह यहां पर दो तिन बड़े सुपर मार्केट है जैसे वहां पर हमारे रिलाइंस है डीमार्ट है उसके जै दो ही बड़े player है एक का नामे Coles और दूसरे का नामे Woolworth तो वो दो बड़े Giants है उनके वही से आपको अपना grocery का daily routine का सामाल लेना पड़ेगा तो एक की जगह पर price बढ़ाएगा तो दूसरा भी बढ़ाई देगा तो आब ऐसा तो सोच नहीं सकते इसकी जगह पर मैं उसके पैसे बढ़ा देते हैं उससे थोड़ा जादा बढ़ाया है तो बिछले दू सालों में तो आपका जो minimum pay होगा वो $24.10 होगा है बट आप यह ध्यान में रखना कि आप ऐसा उस्टेलिया में नहीं होता है कि जो minimum pay वही आपको मिलता है minimum पी तो बहुत कम company होती जहां पे होत लिए तो उसका पे $25 के आसपास होता है permanent jobs और casual job काम ने एक already video बनाया हो जाकि आप देख सकते हो उसकी link मैं आपको description में दे दूंगा इतने सारे लोगों को affect नहीं करेगा क्योंकि उनका पे तो जादा होता ही है बड़ उनसे फाइदा यह होगा उन लोगों की minimum pay यहां पे बढ़ा है तो उनका जो pay होगा उनका भी pay जो 3.75 वसल के इस साल बढ़ा है उनका भी pay उस हिसाब से बढ़ेगा तो उनको भी थोड़ इतने बढ़े इसकी प्राइस जादा हो गई तो महें गई तो यहां पर भी आ गई है बड़ यहां पर पहले से थोड़ा अच्छा structure था यहां पर पेस के इसाब से जो खर्चा होता है वो थोड़ा कम होता है तो उसकी वज़े से उतनी देखती नहीं बड़ अगर ऐसा ही च सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं फिर नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई